लला की ये प्रतिष्ठा वसुदहेव कुटम कम के विचार की भी प्रतिष्ठा है साथियों आज अयुद्या में केवल स्री राम के विग्रह रूप की प्रान प्रतिष्ठा नहीं हुई है ये श्री राम के रूप में साक्षात भारतीय संस्क्रिति के प्रति अटूट भी स्वाज की भी प्रान प्रतिष्ठा है ये साक्षात मानिविय मुल्यों और सरवोच्य आदर्शों की भी प्रान प्रतिष्ठा है इन बुल्यों की इन आदर्शों की आवशक्ता आज संपूर्ण विश्व को है सर्वे भवन को सुखे जाए यह संकल्प हम सद्यों से दोहराते आए है अज उसी संकल्प को राम मंदिर के रूप में साक्षात आकार मेरा है यह मंदिर मात्र एक देव मंदिर नहीं है यह भारत की द्रश्टी का भारत के दर्शन का भारत के दिगदर्शन का मंदिर है यह राम के रूप में राष्ट्र चेतना का मंदिर है राम भारत की आस्ता है राम भारत का आधार है राम भारत का विचार है राम भारत का विधान है राम भारत की चेतना है राम भारत का चिंतन है राम भारत की प्रतिष्टा है राम भारत का प्रताब है राम प्रभाव है राम नेती भी है राम नीती भी है राम नित्यता भी है राम निरंतरता भी है राम विवु है विशद है राम व्यापक है विश्व है विश्वात्मा है और इसलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है तो उसका प्रभाव वर्षों या सताव्द्यों तक ही नहीं होता उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महरची वालमिकी ने कहा है राज्यम दस सहस्त्रानी प्रप्य वर्षानी रागवा अर्थात राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य पर पतिष्ठित हुए यानि हजारों वर्षों के लिए राम राज्य स्थापित हुआ जब त्रेता में राम आये थे तब हजारों वर्षों के लिए राम राज्य की स्थापना हुई थे हजारों वर्षों तक राम विश्वपत्व प्रदर्शन करते रहे थे और इसलिए मेरे प्यारे देश्वासियों आजयो द्याभूमी हम सभी से प्रतेग राम भक्त से प्रतेग भार्तिय से कुछ सवाल कर रही है स्री राम का भव मंदिर तो बन गया अब आगे क्या सद्यों का इंतजार तो खत्म हो गया अब आगे क्या आज के इस आउसर पर जो दैव जो दैव यह आत्माएं हमें आशिर्वाद देने के लिए उपस्तित हुई हैं हमें देख रही हैं उन्हें क्या हम ऐसे ही विदा करेंगे नहीं कदापी नहीं आज मैं पूरे पविक्त्रमन से मैसूस कर रहा हूं कि काल चक्र बदल रहा है यह सुकत संयोग है कि हमारी पीडी को एक काल जैपत के सिल्पकार के रुप में चुना गया है हजार वर्स बात की पीडी राष्ट निर्मान के हमारे आज की कारियों को याद करेगी इसलिए मैं कहता हूं यही समय है सही समय है हमें आज से इस पवित्र समय से अगले एक हजार साल के भारत की नीव रखनी है मंदिर निर्मान से आगे बढ़कर अब हमें सभी देशवासी यहीं इस पल से समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत के निर्मान की सौगंद लेते हैं राम के विचार मानस के साथ ही जन मानस में भी हो यही राष्टन निर्मान की सीड़ी है साथियों आज के यूग की मांग है कि हमें अपने अंतर करण को विस्तार देना होगा हमारी चेतना का विस्तार देव से देश तक राम से राष्ट तक होना चाहिए हनुमान जी की भक्ति हनुमान जी की सेवा हनुमान जी का समर्पन ये ऐसे गुण हैं जीने हमें बहार नहीं खोजना पड़ता प्रतेग भारतिय में भक्ति सेवा और समर्पन के भाव समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का आधार मनेंगे और यही तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार दूर सुदूर जंगल में कुठिया में जीवन गुजारने वाली मेरी आदिवासी मां शबरी शबरी का ध्यान आते ही अप्रतेम विश्वाज जागरुद होता है मां शबरी तो कब से कहती थी